नमस्कार आदाब, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। श्रम संगठनों ने उठाई लेबर कोड के खिलाफ आवाज। किसान आंदोलन, सांसदों को प्रदर्शन कर रहे किसानों से मिलने से रोका गया। पानी व मूल सुविधाएँ नहीं देने पर NHRC में याचिका दायर। बजट में बच्चों के पोषण में कटौती जानलेवा, कहना है जॉ द्रेस का। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 12,408 नए मामले, 120 मरीजों की मौत। कृषि कानूनों के साथ साथ चार लेबर कोड का विरोध भी तेज होता जा रहा है। कल यानी 4 फरवरी को दिल्ली में सीटू के नेतृत्व में सैकड़ों कामगारों ने श्रम कानूनों में हुए संशोधन के खिलाफ आवाज़ उठाई। आइए देखते हैं न्यूज़ क्लिक की एक खास रिपोर्ट।
मेरा नाम कमला है, मैं दिल्ली सीआईटी से हूँ, काम कर महिलाओं और आंगनवाड़ी को देखती हूँ। पहले भी जितने लेबर कानून हैं उनका वो लागू नहीं हो रहे थे और छः परसेंट पे सिर्फ लागू हो रहे थे। अभी सरकार को वो भी एक दिक्कत है, पूंजीपतियों को वो भी एक दिक्कत है कि जिन पे ये लागू हो रहे हैं उन्हें भी ख़त्म कर दिया जाए और उनको देश को लूटने का अधिकार दे दिया जाए। इससे एक तरह की गुलामी पैदा होगी, यानी आपकी मर्जी है, आप जब चाहे उसे निकाल सकते हैं, जब चाहे उसे रख सकते। और महिलाओं पे तो ये पहले से होता है कि जब भी कोई कारखाना या ये सब बंद होता है तो उनको छट्टी में सबसे पहले निकालते हैं। और अभी क्योंकि मैं आंगनवाड़ी में काम कर रही हूँ, आशा वर्कर में काम कर रही हूँ, हमने लड़ के संयुक्त बहुत सारे आंदोलन किया जिससे 2013 में ये कानून पास हुआ कि प्रस्ताव था श्रम सम्मेलन का कि एक करोड़ जो आंगनवाड़ी सारे स्कीम वर्कर, जिसमें आंगनवाड़ी भी है, पैरा टीचर्स भी हैं, सब उन सबको मजदूर बनाया जाएगा, न्यूनतम वेतन दिया जाएगा और पेंशन दी जाएगी और बाकी सामाजिक सुरक्षा लाभ। और, और अभी जो सरकार लेके आई नीति, नई शिक्षा नीति, उसके अंदर तो आंगनवाड़ी को मजदूर की श्रेणी से ही निकाल दिया है। तो हमें तो लड़ना ही पड़ेगा ना, तो सारा असर तो हम पे है।
हमारा मानना ये है कि जो ये श्रम कानूनों के अंदर, लेबर लॉज के अंदर जो परिवर्तन किए गए केंद्र सरकार से, ये इसके चलते दोबारा से मजदूर कर्मचारी जो मेहनत कश वर्ग है, जो पिछले डेढ़ सौ, दो सौ सालों के संघर्ष में उन्होंने संघर्ष करके, आंदोलन करके, कुर्बानी करके जो हासिल किया, जैसे आठ घंटे का नियम बना काम का, मिनिमम वेजेस का नियम बना, समय से वेतन भुगतान का नियम बना, सामाजिक सुरक्षा E S I P F का नियम बना, इस प्रकार के जो नियम बने, ये काफ़ी संघर्ष कुर्बानी के बाद बने। और ये कुर्बानी के बाद जो इतना संघर्ष करके ये चीज़ें बनी, ये दोबारा से सरकार हमारे को फिर अठारहवीं शताब्दी में धकेल रही है।
मेरा नाम राज सिंह है, प्रेसिडेंट एयर दिल्ली एयरपोर्ट से सी I T C में दिल्ली एयरपोर्ट एम्प्लॉइज यूनियन का। जो जब महामारी में इस कोरोना काल में हुआ है, कम से कम भी हज़ारों की संख्या में बेघर हो गए हैं। जो लेडीज़ वहाँ सफाई कर्मचारी भी थे, उनके ऊपर भी बहुत बड़े हमले हो रहे हैं। उनको ज़बरदस्ती उनसे रिजाइन लिखवाया जा रहा है ताकि आपको दोबारा भर्ती कर लेंगे, ताकि उनको ग्रेजुएटी ना देनी पड़े। इस तरह के न करें लेकिन वहाँ पर लोगों को रिटायरमेंट किया जा रहा है, लेकिन रिटायरमेंट तो किया जा रहा है, लेकिन रिटायरमेंट के नाम पर उनको लूटा जा रहा है। उनके जो ग्रेजुएटी है, उनकी ग्रेजुएटी उनको दी नहीं जा रही है और उनको ज़बरदस्ती उनके सिर पर साफा तो होता है, लेकिन तीस साल की सर्विस करने के बाद उसके पास कुछ नहीं होता। जाने के बाद जब घर पर जाता तो बिल्कुल बेसहारा होता है।
केंद्र के नए कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों से मुलाकात करने जा रहे दस विपक्षी दलों के पंद्रह सांसदों को पुलिस ने बृहस्पतिवार को गाजीपुर बॉर्डर पर जाने से रोक दिया। दूसरी तरफ़ आंदोलन कर रहे किसानों के साथ लगातार किया जा रहा अमानवीय व्यवहार को लेकर कांग्रेस ने मानवाधिकार आयोग में याचिका दायर की है, जबकि हरियाणा सरकार ने हरियाणा के कुछ इलाकों में इंटरनेट की बहाली कर दी है। हालाँकि अभी भी पाँच जिलों में पूरी तरह से इंटरनेट बंद है, जिससे लोगों को कई तरह की समस्या आ रही है। प्रदर्शनकारी किसानों से मिलने जा रहे पंद्रह सांसदों के समूह में शिरोमणि अकाली दल, द्रविड़ मुनेत्र कषगम, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और तृणमूल कांग्रेस समेत अन्य दलों के सांसद शामिल थे। शिरोमणि अकाली दल के नेता हरसिमरत कौर बादल ने बताया कि नेताओं को अवरोधकों को पार करने और प्रदर्शन स्थल पर जाने की अनुमति नहीं दी गई। हरसिमरत के अलावा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी सांसद सुप्रिया सुले, द्रविड़ मुनेत्र कषगम से कनिमोई और तिरुचि शिवा, तृणमूल कांग्रेस से सौगत राय इस समूह का हिस्सा थे। National Conference, Revolutionary Socialist Party और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के सदस्य भी इसमें शामिल थे। दिल्ली की सीमाओं पर कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों को कथित रूप से पानी और अन्य मूल सुविधाएँ नहीं मिलने को लेकर प्रदेश कांग्रेस ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में बुधवार को एक शिकायत दर्ज की। प्रदेश कांग्रेस के विधि और मानवाधिकार विभाग के प्रमुख सुनील कुमार ने कहा कि विभाग के सदस्य आयोग के अधिकारियों से मिले और अवरोधक लगाने और दिल्ली की सीमाओं पर शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे किसानों को पानी, चिकित्सा एवं अन्य मूल सुविधाएँ नहीं देने को लेकर याचिका दायर की। वरिष्ठ अर्थशास्त्री जॉन द्रेज ने भाषा सिंह से बातचीत में बताया कि जिस तरह मोदी सरकार ने बच्चों, महिलाओं और मनरेगा के बजट में भीषण कटौती की है, उससे आम भारतीय नागरिकों का जीवन और बर्बाद हो जाएगा।
जॉन ने बताया कि इस बजट में गरीबों और वंचितों को राहत देने वाली तमाम ज़रूरी योजनाओं में भीषण कटौती की गई है। आइए देखते हैं।
इस समय हम बात करने जा रहे हैं जॉन द्रेज से। जॉन द्रेज देश के जाने माने अर्थशास्त्री हैं, भोजन के अधिकार पर बहुत लंबे समय से बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं। आज जॉन द्रेज दिल्ली में आए, उन्होंने संवाददाता सम्मेलन एक एड्रेस किया और हमें बताया कि किस तरह से जो बुनियादी स्कीमें हैं उनमें भीषण कटौती मोदी सरकार ने इस बजट में की है। Welcome to NewsClick Jean Drèze, and how you see this cut?
Well, they are virtually inexplicable. I mean, the findings, or rather the partial findings of the fifth National Fam- Family Health Survey were officially released a few weeks ago, and they show a stagnation in child nutrition indicators in the last five years until just before the lockdown when the survey was done. And then, of course, this year with the lockdown and the crisis that followed, a great increase in food insecurity. So this was a time when it was very important to make much bigger efforts in the field of child nutrition and uh, maternal care. And instead of that, we are seeing cuts across the board. If you look at the overall budget of the Women and Child Development Depart- uh, Ministry, it was 30,000 crores in the last budget, and this year it's barely 24,000 crores. So it's a cut of almost 20%. This is really quite extraordinary.
महिलाओं और बच्चों के लिए जो बजट था उसमें मतलब ये दूसरी बार इतना बड़ा कट किया है।
दूसरी बार पहली बार 2015-16 में in fact these were even larger cuts. And the consequence of that is that if you look at the ICDS budget today in real terms compared to what it was in 2014, before the cut started, seven years ago, it is about 25% less in real terms. And in the case of midday meals, it is about One third less. So over the last seven years, we have been seeing huge cuts in real terms for these very critical programs. I think this is really something to which we have to pay a lot more attention.
एक चीज़, आप अर्थशास्त्री हैं, मैं ये जानना चाहूँगी कि क्या सरकार के पास पैसा कम है या सरकार नीयत कम है, मतलब क्या क्या दिक्कत है कि क्यों पैसा वो नहीं खर्च कर रही?
Remember, if you look at the budget as a whole, the total budget, it is much higher this year than last year. This year it is about 35,000 crores. Last year it was about, sorry, 35 lakh crores. Last year it was about 30 lakh crores, so an increase of, of about 15% in the overall budget. So in spite of, in spite of the overall budget increasing quite substantially, the children-related programs, and incidentally even school education, if you look at the budget of the Department of School Education, it is also lower this year than last year. So all these child-related programs have been cut at a time when the overall budget was increasing quite significantly.
और वह भी तब जब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भारत की स्थिति लगातार खराब हो रही है, बच्चे माल न्यूट्रिशन में झेल रहे हैं, आप झारखंड से लगातार इन चीज़ों को उठा रहे हैं, तो ये जो डिस्कनेक्ट है, क्या ये as a power group Modi सरकार पर असर नहीं डाल पा रहे, क्योंकि आप तो लिख रहे हैं?
I think, as I said, this is almost inexplicable, but I think that perhaps what, is what it reflects is that this government is in a hurry. It is in a hurry to turn the country into some kind of world superpower, and it, it wants to do it within the next few years. If you want to become a $5 trillion economy within a few years, which of course is not possible, but let's leave that aside. If that is your objective, then of course the children don't matter, because children matter for the future of the country and for the future of the, these children. So it's a kind of long-term perspective. If you take a short-term perspective, if you have a short-term goal, and especially if you have a short-term goal of power in the world, then of course children are, are of no importance. I think that is ultimately what this is all about.
एक आखिरी सवाल मनरेगा और पेंशन को लेकर है। हमने लॉकडाउन के दौरान देखा कि मनरेगा और पेंशन दो ऐसी चीज़ें थी जिससे गरीब को बहुत राहत थी। जो शहर से लोग वापस गए थे उनको खाली भरोसा था कि उन्हें कुछ मिल जाएगा। और तीसरी चीज़ राशन, जो राशन मिलता है पीडीएस में, और इसको इसको आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि आपने अभी जो लातेहार में भी वहाँ पे प्रदर्शन हुआ था उससे पता चला कि पेंशन छः महीने से नहीं मिली।
बिल्कुल।
जी, तो ये क्या स्थिति?
I'll come to pension. First of all, you are, you are right. ये तीनों जो योजनाएं हैं, नरेगा, जन वितरण प्रणाली और पेंशन, गरीबों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसी से वो लोग बच गए हैं लॉकडाउन में। But I feel that the Additional measures that were taken last year by way of relief should have continued this year because in the informal sector, people are still facing a very hard time. In fact, according to a recent survey by Azim Premji University, the informal workers today are still earning only about half of what they used to earn before the lockdown. So the crisis is in full swing, and therefore there should have been much uh, bolder measures to support poor people through programs like PDS and NREGA, and of course pensions and child nutrition and maternity benefits. Uh, pensions you have mentioned, so what has happened in Jharkhand is that during, during the last six months when people, and especially poor people, needed pensions the most, uh, the pensions were not paid for almost six months. And tragically, the reasons for this, briefly, is that money from the old age assistance program was used to pay the 1,000 rupee bonus that had been promised by the finance minister under the Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana. So money was from the uh, social assistance fund was used to pay that bonus, and then that fund ran out. And because the central contribution ran out, even the state contribution, which is actually larger, that also could not be paid. And the pensions were held up for almost six months. So this is a grave injustice that has been done to old people in Jharkhand. And I feel that somebody must really be uh, held responsible for it, for it, and uh, that people should also be compensated.
एक चीज़ जो कट हुआ है, इससे जो आशंका है, जो फियर, आपको क्या लगता है कि क्या असर पड़ेगा तीन बुनियादी चीज़ों पे, आईसीडीएस पे, जो मातृत्व वाला है उस पे, और जो आंगनबाड़ी का पूरा नेटवर्क है, क्योंकि स्कूलों को भी कम किया जा रहा है।
बिल्कुल. So I think
आप, आप, आप कैसे देखते हैं ये कट कितना असर होगा?
I think that the entire social security system is in danger. Uh, today, after many years of campaigning, uh, India finally has some semblance of a social security, or at least the foundations of a social security system for the informal sector, which includes NREGA, uh, the PDS, midday meals, ICDS, pensions, and maternity benefits. These six programs, which are not bad programs, quite functional, uh, very important for poor people. Uh, these are programs that we should really be trying to consolidate and expand. But instead of that, on at least four of these six programs, ICDS, midday meals, maternity benefits, and also pensions, we are seeing a big attack and budget cuts. And so there's a larger danger of uh, abdication in this field on the part of the government, and the consequences will be paid by, paid by poor people.
Do you want to say something about the farmer protest uh, which is going on, something you relate, because during Corona time we had the enough of food grains to uh, distribute. Now they are...
That is quite a different issue, actually, but I do uh, support the uh, demand for repeal of the farm laws uh, very strongly. That much I will say.
Okay.
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार 5 फरवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 12,408 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से 120 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित पंद्रह मरीजों को ठीक किया गया है और कुल एक्टिव मामलों में तीन हज़ार पाँच सौ पैंसठ मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ आठ लाख दो हज़ार पाँच सौ इक्यानवे हो गई है, जिनमें से एक लाख चौवन हज़ार आठ सौ तेईस मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में रिकवरी रेट बढ़कर सत्तानवे दशमलव एक छः फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक एक करोड़ चार लाख छियानवे हज़ार तीन सौ आठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव चालीस फीसदी यानी एक लाख इक्यावन हज़ार चार सौ साठ रह गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक उनचास लाख उनसठ हज़ार चार सौ पैंतालीस लोगों लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है, जिनमें से पाँच लाख नौ हज़ार आठ सौ तिरानवे लोगों को वैक्सीन पिछले 24 घंटों में ही दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के 19 करोड़ आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के 19 करोड़ निन्यानवे लाख इकतीस हज़ार सात सौ पचानवे सैंपल्स की जाँच की गई है, जिनमें से सात लाख पंद्रह हज़ार सात सौ छिहत्तर सैंपल्स की जाँच बीते चौबीस घंटों में हुई है। NewsClick के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। साथ ही आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।